दोस्तों आज का जो वीडियो है ना वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में ना मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसे तीन प्रकार के काम या फिर ऐसी तीन प्रकार की हरकतें जो हर औरत चाहती है कि उसका पुरुष, मतलब जो उसका हस्बैंड है, जो उसका बॉयफ्रेंड है, मतलब जो पुरुष उसकी ज़िंदगी में है ना, तो वो पुरुष उस औरत के साथ यह तीन प्रकार के काम ना ज़रूर करे। मतलब हर औरत अंदर ही अंदर चाहती है कि जो मेरा हस्बैंड है, जो मेरा बॉयफ्रेंड है, तो कभी ना कभी ना, मतलब कभी ना कभी तो, मतलब जो तीन दोस्तों मैं हरकतें बताने वाला हूँ तो उनमें से एक या दो हरकतें या फिर ये तीनों भी हरकतें वो पुरुष ना उसके साथ कभी ना कभी तो ज़रूर करे। मतलब हर औरत को दोस्तों ऐसा लगता है दोस्तों। तो इसके ही ऊपर ना दोस्तों मैं आज डिटेल में आपको सब कुछ बताने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों जो मैं आपको बताने वाला हूँ ना दोस्तों वो ज़्यादातर पुरुषों को बिल्कुल भी नहीं पता होता, और दोस्तों जिनको पता होता है ना वो पुरुष उसका फ़ायदा उठाकर अपनी औरत को ना हमेशा संतुष्ट रखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जो मैं आपको बातें बताने वाला हूँ तो वो जानना ना दोस्तों आपके लिए वेरी मच इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ दोस्तों आज का वीडियो पूरा देखें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। तो दोस्तों देखो, जो सबसे पहले प्रकार का काम है या फिर जो सबसे पहली प्रकार की हरकत है और दोस्तों कौन सी है कि हर औरत को ऐसा लगता है कि जब वो और उसका मतलब पति या फिर उसका बॉयफ्रेंड, मतलब जो पुरुष उसकी ज़िंदगी में है, तो वो अगर अपने पुरुष के साथ रास्ते पर चल रही है तो हर औरत को ऐसा लगता है कि उसका पति या फिर उसका बॉयफ्रेंड एक तो उसके कंधों के ऊपर हाथ डाले या फिर उसका हाथ पकड़कर मतलब चले। मतलब हर औरत ऐसा चाहती है कि उसका पति ना चलते समय एक तो उसके कंधों के ऊपर हाथ डाले या फिर उसका हाथ पकड़कर चले। मतलब जो मैंने आपको दो प्रकार के काम बताए ना, तो उनमें से कोई ना कोई एक काम करे, ऐसा दोस्तों हर औरत को लगता है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों हर औरत को मतलब अच्छा लगता है कि जब उसका पति ना उसके कंधे के ऊपर हाथ डालकर उसके साथ चलता है। तो दोस्तों ये सबसे पहली हरकत है जो हर औरत चाहती है कि उसका पति या फिर उसका बॉयफ्रेंड, मतलब जो भी पुरुष उसकी ज़िंदगी में है, तो वो पुरुष उसके साथ यह काम ना ज़रूर करे दोस्तों। दोस्तों सबसे पहला काम है, इसको आप दोस्तों ज़िंदगी भर ध्यान में रखो। उसके बाद दोस्तों जो दूसरे प्रकार की हरकत है और सो कौन सी है कि हर औरत को ऐसा लगता है कि उसका पति या फिर उसका बॉयफ्रेंड, मतलब जो भी पुरुष उसकी ज़िंदगी में है, वो कभी ना कभी तो ना उसके माथे के ऊपर प्यार से किस करे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि माथे के ऊपर किस करना दोस्तों वेरी मच इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जब कोई भी पुरुष एक औरत के माथे के ऊपर किस करता है ना, तो दोस्तों उसका मतलब ऐसा निकलता है कि मेरा तुम्हारे ऊपर ना बहुत ज़्यादा प्यार है और मैं तुम्हें कभी भी धोखा नहीं दूंगा। मतलब तुम ना मेरे लिए मेरी जान से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो। तो इसका मतलब ऐसा होता है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसा कहा भी जाता है कि माथे के ऊपर अगर आप किस करोगे ना तो वो किस सीधे औरत के दिल तक जाता है। मतलब माथे का और दिल का ना डायरेक्ट कनेक्शन दोस्तों होता है दोस्तों। तो हर औरत की ऐसी इच्छा होती है कि उसका पुरुष कभी ना कभी तो प्यार से उसको मतलब अपने पास बैठा कर उसके माथे के ऊपर किस करे। दोस्तों ये दूसरी दोस्तों एक दोस्तों एकदम गुप्त हरकत होती है दोस्तों, तो इसको आप ध्यान में रखो। और उसके बाद दोस्तों जो तीसरे प्रकार की हरकत है और सो कौन सी है कि हर औरत को ऐसा लगता है कि उसका पति ना प्यार से कभी ना कभी तो उसको ना किचन में से उठाकर मतलब गोदी में उठाकर अपने बिस्तर के ऊपर लेके जाए। जी हाँ दोस्तों आपको मतलब यह बात सुनकर मतलब आपको ऐसा लगा होगा कि भाई तो क्या बात कर रहा है, पर मेरे भाई ऐसा होता है। मतलब औरत की दोस्तों एक फैंटेसी होती है कि उसको ऐसा लगता है कि जब वो किचन में काम कर रही है ना तो उसका पति एकदम प्यार से मतलब किचन में आए और उसको मतलब उठाकर मतलब गोदी में उठाकर वो प्यार से बिस्तर के ऊपर उसको लेके जाए। दोस्तों आपने बहुत सारे हिंदी पिक्चर में दोस्तों ऐसा सीन दोस्तों देखा होगा, पर दोस्तों रियलिटी में दोस्तों हर औरत के अंदर ऐसी फैंटेसी होती है दोस्तों। दोस्तों जो मैंने आपको तीन प्रकार की इच्छाएं बताई ना, या फिर जो तीन प्रकार की हरकतें बताई ना, तो हर औरत के अंदर यह तीन प्रकार की हरकतें करने की इच्छा सबसे ज़्यादा होती है दोस्तों। तो इसको आप ज़िंदगी भर ध्यान में रखो। दोस्तों फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।